Good morning. आज के इस mathematics के लेक्चर में आप सबका welcome है। आज हम अपने इस linear equations के लास्ट जो लेक्चर है उसमें हम करेंगे इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो है statement problems. हमने पिछले लेक्चर में भी statement problems की थी, ये उसका उसी को कंटिन्यू किया गया, कुछ और क्वेश्चंस लेकर मैं आपके सामने आई हूँ। ठीक है, इसके बाद ये लेक्चर हमारा, ये टॉपिक जो है ये ख़त्म हो जाएगा, फिर हम नई टॉपिक पे बात करेंगे। तो क्या है क्वेश्चंस, जैसे कि मैंने पीछे भी कहा था कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी स्टेटमेंट को पढ़ना और पढ़कर linear equation को बनाना है। अगर वो बनानी आ बन गई तो बस सॉल्व तो करना हमें आता ही है। ठीक है, जैसे कि ये क्वेश्चन है, Amina thinks of a number, Amina एक नंबर सोचती है and subtracts five by two from it, और उसमें से पाँच बाय दो को क्या करती है, सब्ट्रैक्ट। ये आपने पीछे भी पढ़ा होगा, कुछ ऐसे ही मिलता जुलता है। She multiplies a result by eight, जो रिजल्ट आता है उसको, उसको किससे मल्टीप्लाई करती है, एट से। The result now obtained, ठीक है, अब जो रिजल्ट आया एट से मल्टीप्लाई करने पर, वो उस पर क्या कंडीशन लगाई है, इस three times the same number she thought of. जो रिजल्ट आया एट से मल्टीप्लाई करने के बाद वो तीन गुना था किसका, जो नंबर उसने सोचा था। तो कहता नंबर क्या है। अब ये सारा काम नंबर के आसपास घूम रहा है, तो वैसे ही हम नंबर को क्या मान लेंगे, एक्स। ठीक है, नंबर क्या है, एक्स। अब एक एक पार्ट करके हम इसको सॉल्व करेंगे, बनाएंगे। Amina thinks of a number, वो नंबर हमने क्या ले लिया, x, and subtracts five by two from it. या इधर देखिए पंजाबी में, ਉਹ ਇਸ ਵਿੱਚੋਂ ਪੰਜ ਬਟੇ ਦੋ ਘਟਾ ਕੇ ਨਤੀਜੇ ਨੂੰ, पहला पाँच बटे दो घटा के या फाइव बाय टू को उसमें से सब्ट्रैक्ट करती है। तो क्या करूँगी मैं, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ सीधा ही लिख लेते हैं, according to question x number उसमें से फाइव बाय टू, तो फाइव बाय टू पीछे बीच, बीच में कौन सा sign, minus. She multiplies the result by eight. अब यही रिजल्ट है क्योंकि ये इंग्लिश का वेरिएबल है, ये क्या है, मैथ का नंबर, तो माइनस तो कर नहीं सकती, तो यही हमारे लिए रिजल्ट हो गया। अब इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, एट से, तो इसको लीजिए मैंने एट से मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, अब देखिए मैंने यहाँ पे ब्रैकेट क्यों डाली है, अगर आप सोचो, अगर मैं ऐसे आठ लिख देती तो ये सिर्फ x के आगे हो जाता, इसके आगे तो आठ रहता ही नहीं, इसीलिए पूरे नंबर के आगे आठ लिखने के लिए मैंने ब्रैकेट डाली कि आठ जो है दोनों के आगे है। ठीक है, चलिए रिजल्ट को एट से मल्टीप्लाई कर दिया, रिजल्ट नाउ ऑब्टेन्ड। अब यही रिजल्ट हो गया। ये क्या है, इस three times the same number she thought of, या ਹੁਣ ਜੋ ਨਤੀਜਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸੋਚੀ ਗਈ ਸੰਖਿਆ ਦਾ ਤਿੰਨ ਗੁਣਾ ਹੈ। संख्या या नंबर क्या सोचा था मीना ने, जो हमने माना x, उसका तीन गुना मतलब क्या हो गया थ्री एक्स। ठीक है, अब ये एक लेफ्ट साइड ये राइट साइड, तो बीच में क्या आ गया हमारा बराबर का निशान। तो अब इसे सॉल्व करना है कैसे, ये बाहर वाले नंबर को अंदर लेके जाएंगे, एट को एक्स से मल्टीप्लाई किया eight x plus minus minus eight into five by two, ठीक है, eight into five by two. अब ये टू और एट चाहे आप ऊपर ऊपर को मल्टीप्लाई कीजिए तो फोर्टी बाई टू आ जाएगा। ठीक है, चाहे हम वैसे ही कट कर देते टू के टेबल पे टू, वन नंबर पे एट कितने नंबर पे फोर नंबर पे, is equals to three x वैसे का वैसे, eight x minus four five ज़ार ट्वेंटी। अब नीचे तो वन ही बचा तो वन लिखो ना लिखो कोई भी फर्क नहीं पड़ता, बराबर थ्री एक्स। अब फिर से वही फंडा, एक्स वाली सारी टर्म्स एक तरफ, बिना एक्स वाली एक तरफ, तो एक्स वाली मैं इधर रखने लगी हूँ। हमेशा एक्स वाली टर्म उस साइड रखते हैं जहां पे एक्स वाली टर्म्स में जो बड़ी है उसका निशान प्लस का हो। जैसे इधर आठ एक्स है, इधर तीन एक्स है, तो दोनों में कौन सा बड़ा है, ये बड़ा ना आठ, तो आठ का निशान प्लस इधर है ना, तो अगर मैं इसको उधर लेके जाऊंगी तो माइनस बन जाएगा। इसका मतलब प्लस इधर है तो एक्स वाली टर्म्स को इधर ही लेकर आऊंगी। एक्स वाली टर्म्स उस तरफ रखते हैं जिस तरफ एक्स वाली बड़ी टर्म का निशान प्लस का हो। ठीक है, अब तीन एक्स को इधर लेके आई तो इसका निशान क्या हो गया, माइनस, बराबर का निशान। अब ये बिना एक्स वाली है तो इसको मैं दूसरी तरफ लेके जाऊंगी तो इसका निशान क्या हो जाएगा, प्लस का। दोनों के अलग अलग निशान है तो क्या करूंगी, माइनस आठ में से तीन गए पाँच, एक्स वैसे का वैसे बराबर ट्वेंटी। अब ये पाँच ऊपर है तो दूसरी तरफ कहाँ जाएगा, नीचे, तो ट्वेंटी बाय फाइव, फाइव के टेबल पे फाइव कितने नंबर पे जाता है, वन पे, ट्वेंटी कितने नंबर पे जाता है, फोर पे, तो एक्स क्या आ गया, फोर। इसका नंबर जो अमीना ने सोचा था वो कौन सा नंबर था, फोर, तो ये आंसर आ गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए, a positive number is five times another number, मतलब दो संख्यावां विच पहली संख्या दूसरी तो पांच गुना है। ठीक है, मतलब यहीं पे है कि पहली संख्या दूसरी से पांच गुना है। अब दूसरी से पांच गुना है, अगर मतलब दूसरी संख्या मैं मान लूं एक है तो पहली पांच गुना पांच हो गई ना, तो दूसरी से कंडीशन स्टार्ट हो रही है, दूसरी पर कंडीशन लगी है, अनदर पर कंडीशन लगी है, तो इसको हम मानेंगे x. Let another नंबर क्या है, एक्स, ठीक है। तो फिर फर्स्ट नंबर इसका क्या, पांच गुना, तो पांच एक्स हो गया, ठीक है। पांच गुना मतलब क्या होता है, फाइव मल्टीप्लाई एक्स, तो इसका मतलब चाहे ऐसे लिखे चाहे ऐसे लिखे एक ही बात है, ठीक है। आगे चलिए, if twenty one is added to both numbers, हर एक संख्या विच इक्की जोड़न ते, अब दोनों में ट्वेंटी वन ऐड करें, एक में एक्स ट्वेंटी वन, दूसरे में भी एक्स ट्वेंटी वन, ठीक है। ये पहले नंबर में और ये दूसरे, दोनों में एक्स ट्वेंटी वन ऐड कर दिया, यही तो कहा था उसने। कहता then one of new numbers become the twice the other new number. इक्की जोड़न ते पहली संख्या, ये पहली संख्या है, इसमें इक्की जोड़न ते ये बन गई, ये दूसरी तो दुगनी हो जाती है, दूसरी तो दुगनी, ये दूसरी नंबर है इसका दुगना, मतलब इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, दो से दुगनी हो जाती है। अब इसके बीच बराबर का साइन आ सकता है, ठीक है, क्योंकि अब बैलेंस हो गया ना। उसने कहा कि जो पहली है वो दूसरी का दुगना है, तो दूसरी का दुगना हमने लगा दिया ना। तो अब इसे फाइंड आउट करें, पहले इन्हें मल्टीप्लाई करें, टू एक्स प्लस प्लस जब प्लस ट्वेंटी वन को टू से मल्टीप्लाई किया फोर्टी टू, ये वैसे का वैसे ही। अब चलिए एक्स वाली टर्म्स एक साइड, दूसरी दूसरी साइड। अब देखें एक्स वाली किस तरफ लेकर जानी है, ये दो एक्स ये पांच एक्स, दोनों में कौन सा बड़ा है, पांच, तो पांच का साइन प्लस का इस तरफ है ना, तो इसका मतलब एक्स वाली मैं अब इधर रखूंगी, तो इधर मैं बिना एक्स वाली रखूंगी, ये रही बिना एक्स वाली, इसको इधर लेके आते हैं निशान माइनस, इसको ऐसे कैसे, अब टू एक्स को इधर लेके आऊंगी तो इसका निशान माइनस, ये फोर्टी टू में से ट्वेंटी वन माइनस करेंगे क्योंकि अलग अलग निशान है, तो आंसर कितना आ गया ट्वेंटी वन। इधर पांच में से दो गए तीन एक्स, अब ये तीन एक्स वाले साथ पड़ा तो कहाँ जाएगा, नीचे, इसका मतलब ऐसे, तो आंसर कितना आ गया, तीन के टेबल पे तीन कितने नंबर पे, एक पे, इक्कीस कितने नंबर पे, सात पे, एक्स कितना आ गया सात, ठीक है। तो इसका मतलब फर्स्ट नंबर कितना है मेरे पास, फाइव एक्स था, मतलब five into seven thirty five हो गया, और सेकंड नंबर कितना हो गया मेरे पास, एक्स मतलब सेवन हो गया, ठीक है ना। तो चलिए एक और क्वेश्चन ऐसे ही कहता है शोबोज मदर प्रेजेंट एज, मतलब एक शोबो है और एक उसकी मदर है, दोनों का कंपैरिजन किया हुआ है कि कहता है शोबो की माँ दी उम्र शोबो दी शेबो दी उम्र दा छह गुना है, मतलब Shebo the mother present age is six times Shebo's present age. अब जो कंडीशन लगी है वो शेबो की एज पर लगी कि शेबो की एज का छह गुना है, तो पहले शेबो की एज पता होगी तभी उसका छह गुना करेंगे ना, तो इसका मतलब इस पे हम क्या लगाएंगे, एक्स, तो क्या लिखेंगे, let Shebo's एज एक्स, ठीक है, तो फिर मदर एज कितनी हो जाएगी हमारे पास, छः गुना मतलब छः एक्स, ठीक है। अब दोनों की एज आ गई। अब आगे चलिए, Shebo's age five years from now, मतलब आज से पाँच साल बाद, तो पाँच साल बाद तो शेबो की एज कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस पाँच। अगर आज पाँच, अगर आज कोई बंदा पाँच साल का है तो अगले पाँच साल बाद कितने सालों का हो जाएगा, दस साल, दस सालों का होगा, पाँच प्लस पाँच दस हुए ना। तो उसी तरह कहता पाँच साल बाद शेबो दी उम्र उसदी माँ दी वर्तमान उम्र दा एक तिहाई, मतलब पाँच साल बाद शेबो की उम्र एक्स प्लस फाइव है ना। इसे कैसे सॉल्व करते हैं, फिर उसकी माँ दी वर्तमान उम्र, वर्तमान उम्र तो उसकी मदर की ये है, इसका एक बटे तीन, एक तिहाई बोला ना, एक तिहाई मतलब एक बटे तीन, अगर तीन गुना बोला होता तो थ्री से मल्टीप्लाई करते, अब एक तिहाई बोला तो वन बाय थ्री से करेंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। अब उसने कहा कि शेबो की क्या कहा उसने, Shebo's age five years from now, आज से पाँच साल बाद, तो शेबो की एज एक्स है तो उसके पाँच साल बाद कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस फाइव, ठीक है, ये हो गया। अब उसकी माँ पर क्या कंडीशन लगाई है, will be one third of his mother's present age, उसदी माँ दी वर्तमान उम्र, वर्तमान उम्र तो ये है, ठीक है, ये प्रेजेंट एज है ना हमारे पास शेबो की, ये भी प्रेजेंट है, तो कहता माँ की प्रेजेंट एज का एक तिहाई मतलब सिक्स एक्स इंटू एक तिहाई, ठीक है। अब ये दोनों बराबर हो गई, जो कंडीशन दी थी वो फुलफिल हो गई तो बराबर किया। अब क्योंकि बीच में मल्टीप्लाई का साइन है तो थ्री के टेबल पे अगर कट किया, थ्री के टेबल पे थ्री, वन नंबर पे, सिक्स कितने नंबर पे, टू पे, तो क्या कंडीशन बनी, x plus five is equals to two one ज़ा टू, एक्स साथ में वन नीचे, तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। अब देखिए टू और एक्स ये दोनों एक्स वाली हैं, दो बड़ा है तो एक्स इधर जाएगा, तो आंसर कितना आ गया, टू में से वन माइनस किया वन एक्स, तो एक्स कितना आ गया पाँच, ठीक है। इसका मतलब शेबोज एज कितनी है हमारे पास, फाइव ईयर्स, और उसकी माँ की एज कितनी है, माँ की एज कितनी है, सिक्स एक्स बोला था ना उसने हमें, माँ की एज उसने हमें कितनी बोला था, छः गुना कहा था, सिक्स एक्स कहा था। इसका मतलब क्या आ गया, सिक्स एक्स बराबर सिक्स इंटू फाइव मतलब थर्टी ईयर्स, ये हो गया, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, ages of Hari and Harry are in ratio this. मैंने पहले भी कहा था जब भी रेशियो आए तो हमने एक्स लगाना है, तो इसका मतलब let Harry age, Harry and Harry, Hari and Harry ages are Five x and seven x. पहले हरी है तो हरी की एज फाइव एक्स, हैरी की एज सेवन एक्स, ठीक है। अब ये रेशो का मतलब क्या होता है, five by seven, four years from now, मतलब आज से चार साल बाद, the ratio of their ages will be three is to four, ठीक है। फाइंड द प्रेजेंट एजेस। हरी ते हैरी दी वर्तमान उम्र का अनुपात पाँच अनुपात सात है, वो हमने लिख लिया। चार साल बाद, अब चार साल बाद इनकी उम्र क्या होगी, चार साल इनमें जोड़े जाएंगे ना, तो क्या बना मतलब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। एक बात और, जब भी ये रेशो वाला क्वेश्चन आता है तो रेशो का मतलब क्या होता है, पहली टर्म ऊपर लिखते हैं और दूसरी टर्म कहाँ लिखते हैं, नीचे, बीच में ये डिवाइड का निशान होता है। जैसे फाइव इज टू सेवन दिया ना, तो फाइव ऊपर, पीछे वाली टर्म नीचे और बीच में कौन सा निशान, डिवाइडेड का। तो इसको हम लिखेंगे five by five x by seven x. अब उसने कहा है फोर इयर्स फ्रॉम नाउ, चार साल बाद, तो चार साल मतलब इनमें कितने साल जोड़े जाएंगे, चार साल। उनकी कितनी एज हो जाएगी, थ्री इज टू फोर, यानी कि बराबर थ्री इज टू फोर। हमारे हिसाब से चार साल बाद उनकी उम्र ये होगी, पर वो कहता आंसर कितना है, थ्री बाय फोर। अब इनको हम सॉल्व करेंगे, ये हमने सॉल्व करना सीखा हुआ है, कैसे करना है हमने सॉल्व, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, और इसको इससे। तो चलिए पहले वैसे लिख लेते हैं फिर, ताकि हमसे कोई भी गलती ना हो। अब इसको तो सॉल्व करना आता ही है, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी एक्स प्लस फोर फोर ज़ा सिक्सटीन बराबर थ्री सेवन ज़ा twenty one x plus three four ज़ा ट्वेल्व। अब देखिए ट्वेंटी और ट्वेंटी वन में बड़ा ट्वेंटी वन है, तो इसका मतलब ट्वेंटी इधर जाएगा और बिना एक्स वाली टर्म्स इधर आएंगी। ट्वेल्व बिना एक्स वाली है तो इधर गया तो निशान कौन सा आ गया, माइनस। ट्वेंटी वन एक्स इधर वैसे का वैसे, ट्वेंटी एक्स को इधर लेके आऊंगे तो इसका निशान किसका हो गया, माइनस का। सोलह और बारह अलग अलग निशान है, माइनस किए चार, इधर एक एक्स एक नीचे गया तो एक्स कितना आ गया मेरे पास, चार। इसका मतलब हरी की एज कितनी है, हमने एजेस निकालने हैं ना उनकी, हरी की एज कितनी है, five x, five into four मतलब ट्वेंटी ईयर्स। और हैरी की एज कितनी है मेरे पास, सेवन एक्स मतलब सेवन इंटू फोर मतलब ट्वेंटी एट ईयर्स। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। तो चलिए आगे एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, वो क्या है, लास्ट क्वेश्चन, फिर ये चैप्टर भी खत्म हो जाएगा और इससे रिलेटेड आपने जो भी ये सारे क्वेश्चंस बुक में से, एक्सरसाइज में से करने हैं। ये जो क्वेश्चंस लिए ये मैंने 2.4 और 2.6 में से लिए हैं। ऐसे ही सिमिलर क्वेश्चंस आपको बुक में मिलेंगे 8th क्लास की मैथ की बुक में, ठीक है। तो चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है इस टॉपिक का, डी ई एन मतलब डिनोमिनेटर, शॉर्टकट में लिखा है the denominator of a rational number, ठीक है, is greater than its numerator by 8। If the numerator is increased by 17 and denominator is decreased by 1, the number obtained is 3 by 2. Find the rational number. ਇੱਕ ਪਰਿਮੇय ਸੰਖਿਆ ਦਾ ਹਰ ਉਸਦੇ ਅੰਸ਼ ਨਾਲੋਂ 8 ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਅੰਸ਼ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ 17 ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਹਰ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਘਟਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ 3/2 ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗਾ। परिमेय संख्या पता करो, मतलब परिमेय संख्या पता करने लिए क्या है, तो क्या करेंगे, लेट रैशनल नंबर या परिमेय संख्या कितनी ले लेंगे, x। हर उसने कहा, अब हमने एक रैशनल नंबर लेना है। रैशनल नंबर मतलब फ्रैक्शन वाली टर्म, मतलब जैसे 1/2, ये फ्रैक्शन है ना, ऊपर, ऊपर वाले को अंश न्यूमरेटर, नीचे वाले को डिनोमिनेटर हर बोलते हैं, ठीक है। अब हमने ये देखना है कि हमारे पी जो रैशनल नंबर है उसमें ऊपर और नीचे क्या आएगा। इसके लिए हमें कंडीशन देखनी पड़ेगी। वो कहता है परिमेय संख्या दा हर उसदे अंश नालों 8 ज्यादा है, मतलब जी अंश 8 है। अब ये जो है ये न्यूमरेटर पर लगाई गई है कि डिनोमिनेटर न्यूमरेटर से 8 ज्यादा है, तो इसका मतलब न्यूमरेटर पर कंडीशन लगी है ना, तो न्यूमरेटर x तो डिनोमिनेटर कितना हो गया, इससे 8 ज्यादा, मतलब x प्लस 8, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें कंडीशंस लगाएंगे। और क्या कहता है, कहता है इफ, ये तो एक बार हमने निकाल लिया rational number, if the numerator is increased by 17, numerator मतलब क्या है, ਜੇਕਰ ਅੰਸ਼ ਵਿੱਚ 17 ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਅੰਸ਼ ਉੱਪਰਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰਕਮ, ਇਹਦੇ ਚ 17 ਜੋੜਤਾ, ठीक है। नीचे वाला डिनोमिनेटर हर वैसे का वैसे लिख लिया, ਅਤੇ ਹਰ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਘਟਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। अब ये डिनोमिनेटर या हर है उसमें एक क्या करना है, माइनस, तो कहता क्या होगा, the number obtained is 3/2, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ 3/2 प्राप्त होवेगा, इसका मतलब यह है, ठीक है। तो कहता परिमेय संख्या या रैशनल नंबर फाइंड आउट कीजिए। तो बस अब ये हमने सॉल्व करना है, ठीक है। सबसे पहले ऊपर वाले में तो कुछ सॉल्व करना है ही नहीं, वैसे का वैसे नीचे x प्लस 8 और 1 के अलग अलग निशान है, माइनस के कितना आ गया 7, 3/2। अब ये जैसे हमने ये सॉल्व किया वैसे करना है, पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, पहले हम लिख लेते हैं इसको इसके साथ, ठीक है, फिर अब हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए टू एक्स प्लस सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर बराबर थ्री एक्स प्लस थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अब थ्री एक्स बड़ा है ना, तो एक्स वाली टर्म्स हम उधर लेके जाएंगे, इधर बिना एक्स वाली, तो 21 इधर आ गया, माइनस का हो गया, टू एक्स उधर गया वो भी माइनस का, थर्टी फोर और ट्वेंटी वन अलग अलग निशान है तो माइनस करें, फोर में से वन गए थ्री, थ्री में से टू गए वन, बराबर वन एक्स, तो एक्स कितना आ गया थर्टीन। तो अब हमारे पास रैशनल नंबर जो है उसने हमें कहा कि ये फाइंड आउट करो, तो ये रैशनल नंबर क्या हुआ, x बराबर x प्लस एट था, मतलब thirteen by thirteen plus eight यही है। तो कितना हो गया थर्टीन बाय थर्टीन और एट सेम निशान है तो ऐड किया कितना हुआ ट्वेंटी वन, तो मेरे पास आंसर कितना आ गया थर्टीन बाय ट्वेंटी वन। ठीक है, अब आपने इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। I am sure कि आपको ये चैप्टर अब प्रॉपर क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। Thank you, have a nice day.